नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका हमारे यूनिक ऑनलाइन गुरु चैनल में। ratnakar upadhyay को आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। हम लोग बात करने वाले हैं कोड पे। किसके कोड पे? कंप्यूटर की लैंग्वेज के कोड पे। आखिर कौन कौन सी कोड होती हैं? और देखिए, हमारा Unicode होता है, BCD code होता है, ठीक है, ASCII code होता है, ये सारे कोड होते हैं। तो हम लोग एक एक कोड के बारे में आराम से पढ़ेंगे और पूरी जानकारी लेंगे ताकि हमें कोई प्रॉब्लम कभी ना हो, ठीक है। तो हम आज बात करने वाले हैं एक छोटे से कोड के बारे में जिसका नाम है क्या? BCD course. क्या नाम है? BCD। अरे ABCD नहीं है भाई, ध्यान समझिएगा, इसमें BCD course की बात हम कर रहे हैं। अभी नहीं कि आप ABCD लिख दीजिए, हम जानते हैं आप ABCD पढ़े हुए हैं, ठीक है। तो इसमें क्या बात करने वाले हैं? BCD के बारे में, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? Binary code decimal. क्या कहेंगे? Binary code decimal, ठीक है। क्या कहेंगे? Binary code decimal. इसको हम लोग एक नाम से और जानते हैं, जानते हैं क्या? 248421। क्या कहेंगे इसको हम लोग एक नाम से और जानते हैं, इसको क्या कहते हैं? 8421। ये कैसे कहते हैं इसको हम बताएंगे, इसलिए इसको जानने के लिए इसको क्यों कहते हैं, इस वीडियो को आपको आखिरी तक देखना पड़ेगा। तो आपकी मजबूरी है, इस वीडियो को आखिरी तक देखिए तो आप BCD के बारे में भी जान जाएंगे और इसके इंटरनल टर्म के बारे में जान जाएंगे। तो हम बात करते हैं कि आखिर BCD क्या होता है, BCD में कोडिंग हम लोग कैसे करते हैं, इसको ऐड कैसे करते हैं, हम कोडिंग कैसे निकालते हैं, इस चीज़ के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो हम बात करते हैं BCD कि अगर हम BCD करते हैं यानी बाइनरी कोड निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं। एक होता है हमारा डेसिमल, क्या होता है? एक होता है हमारा डेसिमल होता है, ठीक है, और एक क्या होता है इधर BCD की बात कर लेते हैं यानी बाइनरी कोड डेसिमल। तो आप लोगों को पता है कि जो हमारा BCD होता है वो 4 डिजिट का होता है, यानी कि 4 बीट का होता है। यानी कि कोई भी कोड अगर हम लिखेंगे तो कितने कैरेक्टर में लिखेंगे? 4 कैरेक्टर में, इससे कम में नहीं लिख सकते क्योंकि ये रूल्स, ठीक है। तो हम बात करते हैं डेसिमल की। तो डेसिमल आप लोगों को पता है कि जो हमारा स्टार्ट होता है वो 0 से स्टार्ट होता है। कहां से स्टार्ट होता है? 0 से स्टार्ट होता है। अभी सब तो बताना नहीं पड़ेगा आपको, ठीक है। तो 0 से अगर स्टार्ट होता है तो 0 1 2 3 4 5 से लेकर कहां तक? 9 तक। ध्यान समझिए हमारी बात, कहां तक होगा? 9 तक होगा। अगर हम इसका BCD code निकालें तो आपको पता होना चाहिए कि जो हम लोग आपने 9th 10th में पढ़ा था बाइनरी नंबर यानी नंबर सिस्टम, तो उसमें क्या था कि हम लोग अगर हम लोग 4 डिजिट पे 4 बिट्स पे निकालेंगे इसको 4 डिजिट पे, तो हमारा चारों डिजिट होगा। यानी कि हम अगर 0 का निकाल रहे हैं तो 4 डिजिट हमारा क्या होगा? 0 होगा। अगर 1 का निकालेंगे तो क्या होगा? इसका सिस्टम अलग है, 0 0 0 1। इसको देखिए इस तरह लिखते नहीं है, लिखते हैं उल्टा।
हमेशा जान लीजिए उर्दू के तरीके से। कैसे लिखते हैं? उर्दू के तरीके से, ध्यान रखिएगा, भूलिएगा मत, इसलिए उर्दू भी पढ़ना बहुत जरूरी है आप लोगों को, ठीक है। अगर हम 2 की बात करते हैं तब क्या होगा, इधर से हो जाएगा 1 0 0 0, ठीक। फिर इधर से हो जाएगा, इधर से बात करते हैं तो 0 0 1 1 हो जाएगा। फिर 5 नंबर की बात करते हैं अगर तो 0 1 0 0 होता है। फिर अगर हम इसकी बात करते हैं तो 0 1 0 1 होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा बढ़ता जाएगा और लास्ट में क्या हो जाता है, ये हो जाता है हमारा 9 का क्या होता है, 9 का क्या होता है, 0 0 1 होता है। एक बात ध्यान से हमारी समझिए, कभी भी बाइनरी नंबर में क्या होता है कि जो हमारी भाषा समझती है, कितना समझती है, 0 और 1 को समझता है और कुछ ही जानता नहीं, पूरा कंप्यूटर कुछ नहीं जानता, 0 और 1 के बारे में बस ये जानता है, ठीक है। लेकिन हम बात करते हैं अगर इसके बाइनरी कोड के बारे में, तो जो हमारा डेसिमल होता है, हमने कहां तक लिखा, 9 तक लिख दिया। लेकिन अगर हमें लिखना है 11, 12, 13, 14, तब हम क्या करेंगे, हमारा तो डेसिमल कोड ये निकल गया है, लेकिन हम तब क्या करते हैं कि अब मान लीजिए हमें 11 का लिखना है तो हम क्या करेंगे, दोनों घुमा फिरा के इसी को लेंगे। अब ये क्या है हमारा, ये है, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, 1 0 0 0 1 0 0 0, ये हमारा किसका होगा, 11 का बाइनरी कोड होगा ना। बात समझ में आ रही है ना। इस तरीके से हमारा 12 का अगर निकालना है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले 2 है हमारा, तो 2 का क्या है, 2 का है हमारा 0 1 0 0, ये 2 का हो गया। फिर हम 1 का लिखेंगे क्या, 1 0 0 0, ये हमारा 12 का हो गया। इस तरीके से हम क्या करते हैं, अपने बाइनरी कोड को आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। यही हमारा होता है BCD, और कुछ है ही नहीं है। अब कितना आसान है आप समझ लीजिए, छोटे से वीडियोस में आप लोगों को पूरी BCD की जानकारी मिल गई। अब कोई समस्या तो आपको होनी नहीं चाहिए, अगर होती है तो भाई कमेंट बॉक्स का ऑप्शन दिया हुआ है इसमें, पता है कि नहीं दिया हुआ है। वीडियो के देखिए डिस्क्रिप्शन में थोड़ा सा और नीचे जब जाएंगे तो कमेंट बॉक्स का भी ऑप्शन है, आप में कमेंट करिए, हम आपको समझाएंगे और अच्छे से, बाय व्हाट्सअप बाय कॉल, जिस तरीके से आप समझना चाहें उस तरीके से समझाएंगे। लेकिन हाँ, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ध्यान समझिएगा हमारी बात को, ठीक है। तो ये हमारे क्या हो गए, इस तरीके से हम लोग लिखते हैं। लेकिन अगर हमें लिखना है मान लीजिए कि 1 4 3 1, इसका हमें BCD निकालिए। अब हम क्या करेंगे, क्या करेंगे भाई, कुछ नहीं कर सकते, इसका सीधे से निकालेंगे हम लोग। कैसे निकालेंगे, 1 का क्या करेंगे, 0 1 1 1। अब 3 का निकालेंगे, अगर हम लोग 3 की बात करते हैं तो 11 00। फिर हम लोग 4 की बात करते हैं तो 0 0 1 1, ठीक। अगर हम 1 की बात करते हैं तो फिर 0 1 0 0 0, ये हमारा क्या होगा, इसका कोडिंग होगा। तो इस तरीके से हम लोग थोड़ा सा साफ साफ लिख देते हैं, थोड़ा सा हम इसको साफ लिख देते हैं। कितना सा 14 31 था, तो हम 1 का देखें अगर तो क्या होगा हमारा, ये हो गया। 3 का देखें तो ये हो गया, 4 का अगर हम देखें तो ये हो गया, अगर हम 1 का देखें तो फिर हमारा क्या होगा, 1 होगा, ये हो गया 1 का, ये हो गया 3 का, ठीक है। अगर हम 4 की बात करते हैं तो 0 0 1 0 होगा। अगर हम 1 की बात करते हैं तो फिर क्या होगा, 1 000 होगा। तो ये हमारा किसका कोड होगा, 1431 का कोड हो जाएगा, ये हमारा बाइनरी कोड हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अभी मैंने तो आपको थोड़ी देर पहले इसी वीडियो में, इसी क्लास में मैंने बताया आपको कि जो है 8421 भी इसका नाम होता है। किसका नाम होता है, BCD का नाम क्या होता है, 8421 होता है। अब कैसे होता है इस चीज को हम लोग जानते हैं। आप लोगों को पता है कि जो हमारा जो इसका पावर होता है वो 2 होता है। तो हम लोग अगर 2 की बात करते हैं तो 8 के पावर 2 होती है, तो हम क्या करते हैं 2 × 2 × 2 कर देंगे। इंटू की बातें छोड़ दीजिए, बस पावर लिख दीजिए आप 4 बार, तभी तो हो जाएगा 8। अब हम क्या करेंगे, इसकी पावर भी 2 देंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे 0 1 2 और 3। अब हम क्या करेंगे, यहाँ 1 हो जाएगा, यहाँ 2 हो जाएगा, यहाँ 4 हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा। तो यहाँ क्या हुआ, is equal to 8421 हुआ। ये हमारा नाम एक प्रकार से और दिया गया है। ये किसका नाम है, BCD का दूसरा नाम क्या है, 8421 होता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, पूरा BCD है। अब आगे हम लोग आप बात करेंगे एक एक कोड पे और बात करेंगे दोस्तों। तो आप लोग इस क्लास को आराम से देखते रहिए। बाकी अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे पर्सनली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।